इंदौर के सघन शेत्रों में घने और व्यस्त इलाकों में केबलकार चलेगी जिसमें एक समय में एक केबलकार में 6-8 यात्री बैठ सकेंगे केबलकार के सर्वे के लिए इंदौर विकास प्राधिकरन कंसल्टेंट नियुक्त कर रहा है जो feasibility survey कर बताएंगे के इंदौर के किन शेत्रों में केबलकार उप्योगी है केंदौर परिवहन मंत्राले से मिली सैध्धान्तिक मजूरी के बाद प्राधिकरन इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है प्राधिकरन ने बजट में भी इसके लिए एक करोड रुपे की प्रारम्वेक राशी रखी है इंदौर विकास प्राधिकरन की बोड में इस प्रोजेक्ट पर चर्चा हुई एक नंबर विधान सभाशेत्र में बड़ा गणपती चौरहा और मरी माता चौरहा पर फ्लाई ओवर बनाया जाएगा इसके अलावा राजीव गांती प्रतीमा चौरहा पर भी फ्लाई ओवर बनेगा तीनों फ्लाइ ओवर के लिए सर्वे होगा इसके लिए बोर्ड ने मन्जूरी तक दे दी है इसके अलावा वानेश्वरी कुंड में उध्यान और खेल मैदान बनाया जाएगा इस प्रोजेक्ट पर प्राधिकरन 12 करोड रुपए का खर्चा करेगा केवल कार इंडवर में इंट्रोड्यूस करने के पीछे जो थीम है वो यह है कि सहर हमारा बहुत तेज गती से बढ़ रहा है और यातायात का जो ट्राफिक है दवाओ है वो भी लगातार बढ़ आए जी बहुत पुराना सहर है जैसे सघन जो चहतर है जैसे जवाहर मार्ग है राजबाड़ा का चहतर है खजूरी का चहतर है और अन्य जो कपड़ा वजार है उधर के एरिया में अगर हम बात करें कि Coleman ATS चला सकते हैं या मेट्रो चला सकते हैं तो बहुत थोड़ी सी दिक्कत है